Hello everyone, my name is Meet and you are watching Technical Government Job all over India YouTube channel. आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है because आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Social Welfare Department की बिल्कुल नई वैकेंसीज के बारे में। आपको कैसे इन वैकेंसीज में अप्लाई करना होगा, क्या क्या एलिजिबिलिटी यहाँ पे मांगी गई है, सारी चीज़ों को डिटेल में कवर करने वाले हैं। आपने वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखना है because video का हर एक पार्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। सारी चीज़ मैं आपको डिटेल में समझाने वाली हूँ, जैसे कि नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है, आपको पोस्ट वाइज क्या क्या एलिजिबिलिटी मांगी गई है, पोस्ट वाइज आपको सिलेक्शन एंड ज्वाइनिंग कैसे मिलने वाली है, हर चीज को ब्रीफ में कवर करते जाएंगे। वीडियो को एंड तक देखिएगा। एंड अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं, इसी तरीके से चाहते हैं हर एक जॉब अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच जाए, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा, ताकि जो इसके बाद चैनल पर वीडियो आ रही है उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। बाकी देखिए, इस अपडेट के अलावा और भी बहुत सारे डिपार्टमेंट है जिनकी वैकेंसीज आउट हो चुकी है। आप अपनी क्वालिफिकेशन, अपनी सिटी या फिर डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंग हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है ना, उस पर आप विजिट करके इंफॉर्मेशन लेकर आप इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसको आप सीधा गूगल पे टाइप कर लेना, आपको पहले नंबर पे साइट मिल जाएगी। जितनी भी लेटेस्ट वैकेंसी आई है आप उसको वहीं से चेक करके अप्लाई कर सकते हैं। चलिए ज्यादा टाइम ही लेंगे, सीधा बात करेंगे Social Welfare Department की आई हुई नई जॉब वैकेंसीज के बारे में। आपको कैसे इन वैकेंसीज में अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी है जो यहाँ पे मांगी गई है, हर एक चीज को डिटेल में कवर करते जाएंगे, जैसे मैंने आपको पहले भी क्लियर किया है। तो सारी चीजें डिटेल में कवर करेंगे, आपको आवेदन कैसे करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी मांगी गई है। और हमारी जो ऑफिशियल साइट है इस तरीके से आप गूगल पे टाइप करना है, आपको पहले नंबर पे साइट मिल जाएगी। जितनी भी लेटेस्ट वैकेंसी है आप यहाँ पे डिपार्टमेंट वाइज अपनी लोकेशन वाइज चेक करके अप्लाई कर सकते हैं। फिलहाल हम बात करें Social Welfare Department की आई हुई नई जॉब वैकेंसीज के लिए कैसे आपको अप्लाई करना रहेगा, क्या क्या यहाँ पे रिक्वायरमेंट्स है। तो देखिए, Social Welfare Department के साथ साथ पोस्ट ऑफिस की नई वैकेंसीज भी आउट हो चुकी है। मैं आपको अगेन रिपीट करूंगी, Social Welfare Department के साथ साथ पोस्ट ऑफिस की नई वैकेंसीज आ चुकी है, वो भी मैं आपको इसी वीडियो में बताने वाली हूँ। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, वीडियो का हर पार्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। डिपार्टमेंट आप देख पा रहे हैं, सबसे पहला जो नोटिफिकेशन है वो आउट हुआ है Social Welfare Department की तरफ से, जहां पे ऑल इंडिया कैंडिडेट इन्वाइटेड है, अप्लाई कर सकते हैं। Male and female both candidate यहाँ पर एलिजिबल है और बोथ यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी यहाँ पे अलग अलग पोस्ट वाइज आपकी वेरी करती है, जो मैं आगे आपको बताऊंगी। Post wise age limit minimum 18, maximum 45 है। आपको रिलैक्सेशन यहाँ पे बहुत अच्छा मिल रहा है, ओबीसी को 3 साल का, एससी एसटी को 5 साल का, पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से अगर आप अप्लाई कर रहे हो आपको 10 इयर्स तक का रिलैक्सेशन है। अगर हम यहाँ पे अप्लाई मोड की बात करें, आपको सिर्फ ऑनलाइन यहाँ पे अप्लाई करना है, अपने आप को रजिस्टर करके then आपको यूजर नेम पासवर्ड लिख के लॉगिन करके इन वैकेंसी के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो ये आपको ध्यान से यहाँ पे अप्लाई करना होगा।
उसके बाद यहाँ पे बात करें वैकेंसी Social Welfare Department के लिए कौन कौन सी है, तो यहाँ पे सबसे पहले जो पोस्ट है यहाँ पे देखिए प्रोग्राम मैनेजर की आउट हुई है। उसके बाद यहाँ पे लॉ प्रोबेशन ऑफिसर की वैकेंसी है, कंसल्टेंसी डीसीपीयू की वैकेंसी है, डेटा एनालिस्ट, सोशल ऑफिसर की वैकेंसी है, probation officer, case worker, child welfare officer की वैकेंसी है, फिजियोथेरेपिस्ट की है, adviser, paramedical staff, outreach manager, ठीक है। ये सारी वैकेंसी है जो Social Welfare Department ने अभी आउट की है, जहां पे सैलरी के बारे में बात करें आपकी 18,000 से 35,400 आपकी सैलरी है। ये आपका पोस्ट वाइज वेरी करता है, अलग अलग पोस्ट वाइज आपकी ये बेसिकली सैलरी है, तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चेक कर सकते हैं। इसी के ऑपोजिट जो पोस्ट ऑफिस की वैकेंसी है वो अलग है, उसके बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ आगे। पहले हम Social Welfare Department की बात करें, वैकेंसीज की हमने बात करी है, बात आती है यहाँ पे एलिजिबिलिटी की। तो यहाँ पे सारी की सारी जो वैकेंसी जो मैंने आपको बताई है, इसमें जो ओवरऑल क्वालिफिकेशन है वो आपकी है tenth pass, twelfth pass, graduate, apply यहाँ कर सकते हैं। ये जो आपकी प्रोफाइल है ये आपकी डिपेंड करती है, जो आपकी जो क्वालिफिकेशन है ये आपकी अलग अलग पोस्ट वाइज वेरी करती है। लास्ट में आपको देखिए इधर लिंक मिल जाते हैं। पहला जो लिंक है ना ये आपको मिल जाएगा नोटिफिकेशन पीडीएफ डाउनलोड का, इधर आप क्लिक करेंगे नोटिफिकेशन पीडीएफ आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे सेकंड वाला जो आपको लिंक मिल जाता है वो है आपको अप्लाई ऑनलाइन का, जहाँ पे अपनी डिटेल्स को आपको फिल करना है, रजिस्टर करना है, यूजर नेम पासवर्ड लिख के, then आप लॉग इन करके इन वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए इसके अलावा जो वैकेंसी आई है इस मंथ की वो आप लेटेस्ट Government Job Vacancy इस लिंक पे क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं। अब ये तो है पहला नोटिफिकेशन। मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया पोस्ट ऑफिस की भी नई वैकेंसीज आ गई है जहां पे ऑल इंडिया कैंडिडेट इनवाइटेड है, अप्लाई कर सकते हैं। वो नोटिफिकेशन पे अब हम बात कर लेते हैं कौन सा नोटिफिकेशन है, कैसे अप्लाई करना है। तो ये नोटिफिकेशन आप देख पा रहे हैं इंडिया पोस्ट की तरफ से है, जहां पे आप ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फी यहाँ पे डिस्क्राइब नहीं है की है, आप इसको नील कंसीडर कर सकते हैं। अगर होगी तो जनरल ओबीसी के लिए हंड्रेड हो सकते हैं। अप्लाई शुरू हो गया, वो ध्यान से समझना अप्लाई इसके लिए कैसे करना है, क्योंकि इसके लिए फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं और इसके लिए अप्लाई का जो प्रोसीजर है वो बिल्कुल अलग है, वो ध्यान से आप समझना, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता दूंगी। यहाँ पे सैलरी के बारे में बात करें 19,900 से 63,000 तक आपकी यहाँ सैलरी है। अगर हम यहाँ पे नोटिफिकेशन के बारे में बात करें वो रिलीज हो चुका है, अप्लाई करना भी शुरू हो चुका है। विद इन ट्वेंटी डेज आपको इन वैकेंसी के लिए अप्लाई कर लेना होगा, ठीक है। अगेन रिपीट करूंगी, यहाँ अप्लाई का मैं आपको बताऊंगी स्टेप बाय स्टेप, वो ध्यान से समझना है क्योंकि इसके लिए थोड़ा अलग है प्रोसीजर अप्लाई करने के लिए। और यहाँ पे अप्लाई मोड पहले समझ लीजिए, ऑफलाइन आपको अप्लाई करना है। क्या है कि इन्होंने नोटिफिकेशन जो पीडीएफ है ना उसके साथ आपको एप्लीकेशन फॉर्म दे दिया है, उसको डाउनलोड करके उसका प्रिंट आउट निकाल के अच्छे तरीके से फिल करना है, अपना नेम लिखना है, कॉन्टैक्ट नंबर, क्वालिफिकेशन, जो जो डिटेल्स आपसे मांग रहे हैं एज it is लिख के, ठीक है, उसको इन्वेल्प में डाल के इनके एड्रेस पे आपको भेजना है। एड्रेस इन्होंने नोटिफिकेशन में ऊपर मेंशन किया हुआ टॉप पर, वो आप देख के अप्लाई यहाँ पे कर लेना इन वैकेंसीज के लिए, क्योंकि यहाँ पे बहुत टाइम के बाद है जो पोस्ट ऑफिस ने कोई नोटिफिकेशन रिलीज किया है ऑफिशियली, ठीक है।
तो यहाँ पे वैकेंसी के बारे में बात करें, ये जो है इसमें कोई एग्जाम आपका नहीं है, डायरेक्ट आपकी सिलेक्शन होने वाली है, जिसमें आपकी वैकेंसी है स्टाफ का ड्राइवर की, ठीक है। नेक्स्ट सैलरी मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया है। एलिजिबिलिटी यहाँ पे टेंथ ट्वेल्थ वाले अप्लाई कर सकता है, किसी तरीके का कोई रिटन एग्जाम नहीं है, कोई इंटरव्यू टाइप आपका यहाँ पे नहीं होने वाला है, तो डायरेक्ट आपके यहाँ पे सिलेक्शन हो रही है इंडिया पोस्ट में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप अप्लाई की ये वीडियो आपको मिल जाती है। इस वीडियो में आप देख के लास्ट में आपको इंपॉर्टेंट लिंक मिल जाएंगे। पहला जो लिंक आपको मिलेगा ना वो नोटिफिकेशन पीडीएफ का मिल जाएगा, वहां पे क्लिक करके अच्छे तरीके से आप उसको रीड करके अप्लाई करना। सेकंड जो आपको यहाँ पे लिंक मिलेगा ना वो आपको मिल जाएगा notification PDF with application format का, उस पर क्लिक करके अच्छे तरीके से नोटिफिकेशन रीड करना, एक्सप्लोर करना कंप्लीट नोटिफिकेशन को। देन जो नोटिफिकेशन पीडीएफ के साथ इन्होंने एप्लीकेशन फॉर्मेट आपको दिया है उसको डाउनलोड करना, प्रिंट आउट निकालना अच्छे तरीके से, ठीक है। और अच्छे तरीके से आपको उसको फिल कर लेना होगा, जहां पे जो जो डिटेल्स आपसे मांग रहा है एज इट इज आपको लिख के उन वैकेंसीज के लिए आपको अप्लाई करना होगा, ठीक है। तो अप्लाई आपको जरूर करना है। देखिए मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में सारी लिंक प्रोवाइड कर दी है। इस एक तो देखिए इसके अलावा जो वैकेंसी है हमारी ऑफिशियल साइट पे विजिट कर लेना, W W W dot Clori dot com, वहां पे चेक कर सकते हैं आप जो इसके अलावा वैकेंसी आई। अलग से लिंक दिया है, वो पहला सोशल वेलफेयर का है, सेकंड पोस्ट ऑफिस का है, जिसके लिए भी आप एलिजिबल है, आप उन वैकेंसीज के लिए क्लिक करके इन्फॉर्मेशन लेके अप्लाई कर सकते हैं। आपकी कोई भी क्वेरी है कमेंट करना। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट अपडेट में मिलेंगे नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thanks for watching.